नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं MagicalTechGuru और मैं आज आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस ब्रांड न्यू वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं Xiaomi के 11T Pro के various tips and tricks and hidden hacks। और दोस्तों, मैं वीडियो के शुरू में ही आपको बता दूं कि इस फोन में ऐसे ऐसे फीचर्स आपको Xiaomi ने दिए हैं जो कि किसी भी अन्य ब्रांड के फ्लैगशिप फोन्स में भी आपको देखने को नहीं मिलता है। बहुत ही यूनिक फीचर्स हैं दोस्तों, काफी हिडन फीचर्स हैं, काफी TipsAndTricks हैं जिसको डेफिनेटली आप बिल्कुल भी नहीं जानते थे। तो बिल्कुल अंत तक देखिएगा इस वीडियो को, ताकि आप इस वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकें और अपने फ़ोन को यूज़ करने का बिल्कुल आपका नज़रिया ही चेंज हो जाएगा। दोस्तों, इस बार शुरुआत जो है वो कैमरा ऐप से करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे कैमरा ऐप में आपको फीचर्स ठूस ठूस के भरे हुए हैं, चाहे वो 8K recording हो या फिर जब आप मोड में जाते हैं तो आप देखते हैं आपको इसमें 108 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड लेंस देखने को मिलता है, जिसका क्वालिटी बहुत ही शानदार है। और साथ में ही आपको शॉर्ट वीडियो भी देखने को मिल जाता है दोस्तों, जिसमें आप अपने इंस्टाग्राम के लिए या रील्स के लिए या फिर शॉर्ट्स के लिए शॉर्ट वीडियो बना सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, आपको म्यूजिक भी चुनने का ऑप्शन मिलता है। आप देख सकते हैं कि Xiaomi के लाइब्रेरी से आपको लाइसेंस फ्री म्यूजिक देखने को मिलता है, जिसमें आप किसी को भी यूज कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर देखें तो आप स्पीड भी चेंज कर सकते हैं, सुपर स्लो कर सकते हैं, स्लो कर सकते हैं, रेगुलर, फास्ट, सुपर फास्ट बना सकते हैं। इनफैक्ट बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों का आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और सोने पे सुहागा तो तब हो जाता है जब आपको फिल्टर्स का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ब्यूटीफाई का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है और कैलेडोस्कोप का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपको बिल्कुल रील्स के लिए या शॉर्ट्स के लिए कहीं भी किसी भी थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है वीडियो एडिटिंग के लिए। इसके अलावा अगर आप बैक जाएंगे मोर में तो आप देखेंगे कि आपको इसमें वीलॉग भी मिल जाता है, जो कि लगभग हर मोबाइल में मिलता है Xiaomi के। मगर Xiaomi ने जो खेला किया है वो ये किया है कि डुअल वीडियो और क्लोन वीडियो जो है ना गायब करना शुरू कर दिया है अदर फ्लैगशिप फोन से, मगर इसमें ये इंटैक्ट दिया हुआ है, जिसमें आप जानते हैं डुअल वीडियो अगर आप यूज करेंगे तो फ्रंट कैमरा और बैक कैमरा दोनों को आप साथ साथ यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट आप चाहें तो इसको और भी कस्टमाइज कर सकते हैं इस बटन को दबा के, यानी यहाँ पे फ्रंट कैमरा आ जाएगा, यहाँ पे बैक कैमरा आ जाएगा। फिर से इसको टच कीजिएगा तो आप देखेंगे कि हॉरिजॉन्टल वर्टिकल आ जाता है, और स्विच करना चाहते हैं ऊपर नीचे तो आप ये भी स्विच कर सकते हैं। फिर से इस बटन को कीजिएगा तो इस बार बैक यहाँ रहेगा, फ्रंट यहाँ रहेगा। तो इस तरह से आप डुअल वीडियो को यूज कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं क्लोन वीडियो को यूज करना तो आप देखते हैं कि यहाँ फोटो भी आप क्लोन वीडियो में ले सकते हैं, आप वीडियो भी बना सकते हैं। इनफैक्ट आप फ्रीज फ्रेम भी कर सकते हैं क्लोन वीडियो में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो हम लोग लॉन्ग टैप करेंगे होम स्क्रीन में, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको लाइव वॉलपेपर भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप कोई भी लाइव वॉलपेपर को सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों और इसको यूज कर सकते हैं। जैसे इसको सिलेक्ट करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा इसको आप अप्लाई करेंगे तो आपका होम स्क्रीन है वो लाइव वॉलपेपर से भर जाएगा। बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है ये देखने में। और दोस्तों, आपके Xiaomi 11T Pro में आपको सुपर वॉलपेपर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो उसके लिए आप कहां पर जाएंगे तो ऑब्वियसली आप वॉलपेपर में जाएंगे, इसके बाद प्रोफाइल में जाएंगे और इस वॉलपेपर्स के ऑप्शन में जाएंगे और वहां जाके आप सुपर वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर मैं एक छोटा सा आपको टिप दे दूं कि अगर आपको वॉलपेपर में जाना है तो कोई जरूरी नहीं है कि आप होम स्क्रीन में लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर में जाए, आप थीम्स के थ्रू भी वॉलपेपर में डायरेक्ट जा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो दोस्तों, अगर आप रिसेंट्स में जाएंगे तो आप देखेंगे कि कोई भी ऐप आपका यहाँ पर ओपन है तो इस पर आप लॉन्ग टैप करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपको वेरियस ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, जिसमें जो दूसरा ऑप्शन है वो स्प्लिट स्क्रीन का है। जैसे ही आप इसको टच करेंगे तो देखेंगे आप हाफ में स्प्लिट स्क्रीन में आपका क्रोम ब्राउजर आ जाता है और दूसरे में आप जो भी चाहते हैं, अगर आप सेटिंग चाहते हैं तो आप सेटिंग्स को टच कर दिए और आप देख सकते हैं कि हाफ में क्रोम आ जाता है और हाफ में सेटिंग्स आ जाता है, यानी कि आपका फोन स्प्लिट स्क्रीन मोड में चला जाता है। और स्क्रीन के साइज को आप यहाँ पर टैप करके ऊपर नीचे कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि क्रोम पूरे पेज में आ जाए तो बस ऐसे कर दीजिए, देखिए क्रोम पूरे पेज में आ जाएगा। ठीक इसी तरह दोस्तों फिर से रिसेंट्स में जाते हैं, लॉन्ग टैप करके रखते हैं तो आप देख सकते हैं आपको फ्लोटिंग विंडो का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको एक टॉप बार मिलता है, एक बॉटम बार मिलता है। दोनों का अपना इंपॉर्टेंस है दोस्तों। टॉप बार को होल्ड करके आप जहां भी चाहें अपने फ्लोटिंग विंडो को ले जा सकते हैं। और इसको अगर आप पिन करना चाहें लेफ्ट या राइट में तो आप बस ला के छोड़ देना, देखिए यहाँ पर आके पिन हो जाता है, नहीं बैठ जाता है। अब आपको जो भी काम करना है आप करते रह सकते हैं। ये फ्लोटिंग विंडो शांति से यहाँ बैठा रहेगा। और अगर आपको लगता है फ्लोटिंग विंडो का काम है तो बस टाइप कीजिए, देखिए वापस से ये फ्लोटिंग विंडो आ जाता है। अब आप चाहते हैं फ्लोटिंग विंडो को रिसाइज करना है तो यहाँ पे आप कॉर्नर से इसको पकड़ लीजिए और देखिए ये रिसाइज हो सकता है, छोटा बड़ा आप जैसा भी करना चाहें कर सकते हैं। नीचे वाला जो बॉटम का बार है इसको टच करके आप रखेंगे तो आप देखेंगे कि ये फुल स्क्रीन बन जाता है। अगेन फ्लोटिंग विंडो बनाना चाहते हैं तो अगेन आपको रिसेंट्स में जाकर लॉन्ग टैप करके रखना होगा, वरना यहाँ फ्लोटिंग विंडो का भी ऑप्शन आप देख सकते हैं, इसमें भी आप जा सकते हैं, क्रोम करेंगे और देखिए फ्लोटिंग विंडो बन जाता है। अब आपको लगता है फ्लोटिंग विंडो का काम हो गया तो नीचे वाले बार को पकड़ के ऊपर की तरफ स्वाइप कर दीजिए, देखिए फ्लोटिंग विंडो गायब हो जाता है। अब दोस्तों आप जानते हैं आपके Xiaomi 11T Pro में आपको AMOLED screen देखने को मिलता है। इसका मतलब ये है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी आपको देखने को मिलेगा, जिसको आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऑप्शन में जाना है और यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। इसके बाद डिस्प्ले आइटम में आएगा, इसमें आप ऑलवेज कर सकते हैं, स्केड्यूल कर सकते हैं या 10 सेकंड्स आफ्टर टैपिंग कर सकते हैं, जो भी आपकी मर्जी हो। और फर्दर आप इसको बहुत कस्टमाइज कर सकते हैं दोस्तों, जैसे यहाँ पे सिग्नेचर डाल सकते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपको सिग्नेचर दिखेगा, एनालॉग क्लॉक डाल सकते हैं, इसके बाद कैलेडोस्कोप है उसको डाल सकते हैं, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अप्लाई कर देंगे और देखिए ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाता है। इसके बाद आप देख सकते हैं डिजिटल क्लॉक का भी ऑप्शन है और बहुत सारे बैकग्राउंड्स का आपको ऑप्शन दिया गया है, इनमें से आप किसी एक को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, इसमें एक बहुत ही मजेदार फीचर है, आप चाहे तो अपना फोटो भी इसमें लगा सकते हैं और बस आपको अप्लाई कर देना है और आपके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपका फोटो जो है वो फिट हो जाएगा। अब बैक वापस हम लोग AOD में जाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन इफेक्ट का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको वेरियस इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जिसमें आपको नन है यानी कि कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। इसके बाद ब्लू बार आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन के साइड में आ जाएगा, अगर आप चाहें तो रेड आ सकता है और आप चाहें तो स्टारलाइट यानी कि स्टार जैसा इफेक्ट भी ला सकते हैं अपने नोटिफिकेशन इफेक्ट्स में। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आप देख सकते हैं रेज टू वेक का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जिसको आपको इनेबल कर देना चाहिए। इसका मतलब ये है कि फोन जैसे ही आप हाथ में लेंगे तो आपका फोन का स्क्रीन जो है वो ऑन हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा और फिर वो आपसे बायोमेट्रिक या फेस अनलॉक मांगेगा ताकि आपको कोई भी बटन दबा के फोन को एक्टिवेट ना करना पड़े। और अगर आप चाहते हैं डबल टैप करके अपने फोन के स्क्रीन को वेकअप करना या टर्न ऑफ करना तो इस ऑप्शन को आप इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में अगर आप सबसे नीचे आएंगे तो आप देखेंगे आपको लॉन्च कैमरा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि वॉल्यूम डाउन का जो बटन है उसको दो बार आप जल्दी जल्दी प्रेस करेंगे तो कैमरा जो है वो ओपन हो जाएगा, भले ही आपका फोन लॉक क्यों ना हो। यानी लॉक स्क्रीन से अगर आप कैमरा को ओपन करना चाहते हैं बिना फोन को ओपन किए हुए तो बस आपको वॉल्यूम किंग को दो बार जल्दी जल्दी प्रेस कर देना है और ऑब्वियसली उससे पहले इस ऑप्शन को आपको इनेबल कर देना है। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का AMOLED screen दिया गया है, तो ऑब्वियसली आपको डार्क मोड भी उतना ही बढ़िया देखने को मिलेगा। डार्क मोड 3.0 का सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिल जाता है। उसके लिए आपको सेटिंग्स के डिस्प्ले में जाना होगा और यहाँ पे देख सकते हैं डार्क मोड को आप इनेबल कर सकते हैं बस एक टैप करके। और अगेन अगर आप डार्क मोड को शेड्यूल करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन में जा सकते हैं, चाहे आप सनसेट टू सनराइज कर दीजिए या आप कस्टम कर दीजिए, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। और भी डार्क मोड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जिसमें आप एडजस्ट कर सकते हैं वॉलपेपर को डार्क मोड में और टेक्स्ट ऑफ बैकग्राउंड को भी ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर सकते हैं डार्क मोड में इन दो ऑप्शंस को इनेबल करके। और बिल्कुल बताने की जरूरत नहीं है कि इस डार्क मोड को आप देखकर समझ गए होंगे कि कितना बढ़िया क्वालिटी का डार्क मोड आपको 11T Pro में देखने को मिल जाता है। इसके बाद ब्राइटनेस लेवल में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है सनलाइट मोड का। और इसको आप जैसे ही इनेबल करेंगे दोस्तों तो अगर आपका ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ऑफ है तो भी ये आपके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर देगा एम्बिएंट लाइट के अनुसार। इसका मतलब ये है कि जब भी आप बाहर जाएंगे तो आपका ब्राइटनेस लेवल जो है फोन का बहुत ही बढ़िया रहेगा, बिल्कुल क्लियरली विजिबल रहेगा आपका फोन और आपको फोन को देखने में दिक्कत नहीं होगी। इवन आप डिफरेंट डिफरेंट एंगल से ही अपने फोन को क्यों ना देख रहे हो। डिस्प्ले में ही नीचे आप देखेंगे आपको रीडिंग मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे तो आप देखेंगे आपका स्क्रीन जो है वो येलो कलर में टर्न हो जाता है, यानी कि ब्लू कलर को एमिट करना बिल्कुल छोड़ देता है, जिससे आपके आंखों को काफी सुकून मिलता है, पढ़ने में बहुत ही आराम मिलता है। नॉर्मली रात में अगर आप इसमें कुछ रीडिंग करना चाहते हैं, कुछ पढ़ना चाहते हैं या काफी कंटेंट देखते हैं तो आपको रीडिंग मोड इनेबल कर लेना चाहिए। और इसी में एक कदम आगे बढ़ के पेपर मोड भी आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि आपका स्क्रीन ना सिर्फ वार्मर कलर हो जाएगा बल्कि आपको एक पेपर का टेक्सचर भी देखने को मिलेगा बैकग्राउंड में, जिससे आपको लगेगा आप बिल्कुल पेपर ही पढ़ रहे हैं। एंड अगेन आपको हर दिन मैनुअली स्विच करने की जरूरत नहीं रीडिंग मोड में, आप चाहें तो यहाँ से इसको शेड्यूल भी कर सकते हैं अपने टाइम के अनुसार। इसी में नीचे आप देखेंगे तो आपको कलर स्कीम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, विविड है, सैचुरेटेड है, स्टैंडर्ड है। स्टैंडर्ड आप देख सकते हैं बिल्कुल नेचुरल के आसपास है, सैचुरेटेड आप देख सकते हैं कि बिल्कुल एनहांस कलर आपको देखने को मिलेगा और विविड में कलर एडजस्ट करता है दोस्तों जो कंटेंट आप डिस्प्ले कर रहे हैं अपने स्क्रीन पे। अगर आप कलर टेम्परेचर को एडजस्ट करना चाहते हैं मैनुअली तो आप यहां से कर सकते हैं, आप वार्म कर सकते हैं, आप कूल कर सकते हैं, आप कस्टम कर सकते हैं या फिर आप डिफॉल्ट में रख सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी है। इसके बाद आप जानते हैं दोस्तों आपकी 11T Pro में रिफ्रेश रेट जो है 120 हर्ट्ज का भी मिलता है, जो बाय डिफॉल्ट इनेबल नहीं होता है। रिफ्रेश रेट के पेज में जाके आपको 120 हर्ट्ज को सिलेक्ट करना होगा और ये 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का बन जाएगा, जिससे ऑब्वियसली आपका फोन बिल्कुल मक्खन की तरह स्मूथ हो जाएगा। मगर इसका ड्रॉबैक ये है दोस्तों कि ये बैटरी भी थोड़ा खाता है। दोस्तों इसमें आपको ऐप ड्रॉअर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके लिए आपको क्या करना है तो अगेन आपको लॉन्ग टैप करना है होम स्क्रीन में, उसके बाद सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ट्रांजिशन इफेक्ट्स भी देखने को मिल जाता है, यानी कि आपका जो स्क्रीन है जब आप नेविगेट करेंगे एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन में, नहीं होम स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन में, तो आपका वो एनिमेशन कैसा होगा वो आप यहाँ से डिसाइड करेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का होगा, इस तरह का होगा, इस तरह का होगा या फिर इस तरह का होगा, इस तरह का होगा, जो भी होगा आप चाहें तो सिलेक्ट कर सकते हैं, डन कर देंगे और वो उस तरह का हो जाएगा। और अपने होम स्क्रीन में आप ऐप लेआउट का क्या साइज रखना चाहते हैं, 4x6 रखना चाहते हैं, 5x6 रखना चाहते हैं, वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसी में अगर आप मोर में जाएंगे तो आप देख सकते हैं आपका होम स्क्रीन में विथ ऐप ड्रॉअर है, क्लासिक है। क्लासिक में सारा ऐप एक ही पेज में होगा। ऐप ड्रॉअर में आप नीचे से ऊपर स्वाइप करेंगे तो ऐप ड्रॉअर खुल जाएगा, जिसमें सारा का सारा ऐप्स आपको देखने को मिलता है। और ऐप ड्रॉअर को आप फर्दर कस्टमाइज कर सकते हैं ऐप सजेशंस के रूप में, यानी कि जैसे ही आप ऐप ड्रॉअर को खोलेंगे तो आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे सजेशंस देखने को मिलता है। ये जो आपके 10 ऐप्स ऊपर में है ये सजेस्टेड ऐप्स हैं जिसको आपने रिसेंटली यूज किया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको कम्युनिकेशन मिल सकता है, आपको एंटरटेनमेंट कैटेगरी मिल जाता है, आपको फोटोग्राफी कैटेगरी मिल जाता है, टूल्स मिल जाता है। इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं वहीं से। तो अगेन आपको होम सेटिंग्स में जाना होगा। इस बार हम लोग डिफरेंट तरीके से जाते हैं दोस्तों। इस बार हम लोग सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ से देखेंगे आप होम स्क्रीन के सेटिंग्स में भी जा सकते हैं। इसमें ऑब्वियसली हम लोग होम स्क्रीन चुनेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप कैटेगरी आप देख सकते हैं, कम्युनिकेशन, एंटरटेनमेंट, फोटोग्राफी, टूल्स जो भी हम लोग देख रहे थे वो यहाँ पर आपको कस्टमाइज करने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों बैकग्राउंड आप कस्टमाइज कर सकते हैं, आप डार्क मोड कर सकते हैं, आप ऑटो रख सकते हैं, आप बैकग्राउंड के ट्रांसपेरेंसी को बढ़ा घटा सकते हैं, बिल्कुल आपके ऊपर है, बस आपको अप्लाई कर देना और ये हो जाएगा। अब होम स्क्रीन में ही अगर आप देखेंगे दोस्तों, होम स्क्रीन से राइट स्वाइप करते हैं तो आपको एक गूगल डिस्कवरर देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको बहुत सारा तरह का चीज न्यूज मिल जाएगा, ऐप का जानकारी मिल जाएगा। मगर कभी कभी ये आपको अनोइंग लग सकता है, आप चाहते हैं कि आपको इसको यूज नहीं करना है तो क्या करेंगे, तो अगेन लॉन्ग टैप करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे, मोर में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं -1 स्क्रीन में गूगल डिस्कवरर अभी सेट है। या तो आप इसको ऐप वॉल्ट में कर सकते हैं या नन कर देंगे। और जैसे ही आप नन कर देंगे बैक जाएंगे, जैसे ही आप राइट स्वाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं कि -1 स्क्रीन में ना गूगल डिस्कवरर आ रहा है और ना ही ऐप वॉल्ट आ रहा है। अब दोस्तों अगर आप अपने Xiaomi के 11T Pro phone में सिस्टम नेविगेशन को बटन से हटा के जेस्चर बनाना चाहते हैं, इसका मतलब यह है कि आईफोन की तरह आप बिल्कुल यूज करना चाहते हैं, यानी नीचे बटन ना हो, बिल्कुल एक जेस्चर हो जिसे आप लेफ्ट राइट करें और आपका बिल्कुल आईफोन की तरह काम करे, तो इसके लिए आप यहाँ जाएंगे बटन्स में और यहाँ जेस्चर में स्विच कर सकते हैं। मगर दोस्तों अगर आप बटन ही यूज कर रहे हैं और आप लेफ्ट हैंडेड है तो आप चाहेंगे कि आपका लेफ्ट यहाँ हो और रिसेंट यहाँ हो, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, मिरर बटन को करेंगे। तो देखिए लेफ्ट वालों के लिए बैक अब यहाँ आ जाता है और रिसेंट यहाँ आ जाता है। मगर बटन से आपका मन बढ़ गया है, आपको जेस्चर यूज करना है तो बस आपको जेस्चर सेलेक्ट कर लेना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक नीचे छोटा सा बार आ जाता है, बटन गायब हो जाता है और आपका फोन बिल्कुल आईफोन की तरह रेडी है यूज करने के लिए। बस आपको कुछ नहीं करना है, नीचे से ऊपर स्वाइप कर देना है, आप होम स्क्रीन में आ जाते हैं। अगर आपको रिसेंट्स ऐप में जाना है तो बस आपको नीचे से ऊपर स्वाइप करना है, बीच में रुक जाना है, आप देख सकते हैं रिसेंट्स ऐप में आप आ जाते हैं। दोस्तों अगर आपको बैक जाना हो तो किसी भी एस से आप अंदर की ओर जाएंगे, आप देखेंगे आप बैक चले जाते हैं। इनफैक्ट आप राइट से भी करना चाहे तो आप कर सकते हैं और देख सकते हैं यहाँ पे एक एरो बैक का बन जाता है और आप बैक चले जाते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं एक ऐप से दूसरे ऐप में स्विच करना तो बस इस बार को आपको लेफ्ट और राइट स्वाइप करना, आप देख सकते हैं एक ऐप से दूसरे ऐप में आप बहुत आसानी से स्विच कर रहे हैं। इनफैक्ट इसको आप फर्दर कस्टमाइज कर सकते हैं। ये आप जो इंडिकेटर देख रहे हैं फुल स्क्रीन का, इसको आप चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं और देखिए ये जो फुल स्क्रीन इंडिकेटर था वो भी गायब हो जाता है। और आपको कभी भी नेविगेशन में दिक्कत होता है तो आप यहाँ देख सकते हैं डेमो आपको देखने को मिलता है, कैसे आप होम स्क्रीन में जाएंगे, कैसे रिसेंट्स में जाएंगे, कैसे बैक जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए स्विच बिटवीन ऐप्स आप कैसे करेंगे दोस्तों, जब बार था तब तो आप लेफ्ट राइट स्क्रॉल कर रहे थे तब आ रहा था, अभी बार खत्म हो गया तो बस आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, नीचे से बस आपको स्वाइप अप करना है और आप देख सकते हैं आप स्विच कर जाते हैं एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन में। दोस्तों होम स्क्रीन में अगर आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे आपको रिसेंट्स में बहुत सारा हिडन फीचर्स देखने को मिल जाता है, जैसे अरेंज आइटम इन रिसेंट्स। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे तो आप देखेंगे कि आप रिसेंट्स में बाय डिफॉल्ट वर्टिकली ऐप्स को अरेंज करने के बजाय हॉरिजॉन्टली भी कर सकते हैं। अगर आप हॉरिजॉन्टली पर टच करेंगे तो अभी आप देखेंगे कि अभी आप वर्टिकली देख रहे थे, अब आप रिसेंट्स में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि आपको हॉरिजॉन्टली सारा स्क्रीन देखने को मिल जाता है। और अभी आप रिसेंट्स में देख रहे थे कि किसी भी तरह का मेमोरी स्टेटस या मेमोरी इंफॉर्मेशन आपको देखने को नहीं मिल रहा है, मगर अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे शो मेमोरी स्टेटस को, अब आप रिसेंट्स में जाएंगे तो आप देख सकते हैं 3 GB 6 GB में से अवेलेबल है। ये स्टेटस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगेन आप इसमें जाएंगे, ब्लर ऐप प्रीव्यू में जाएंगे तो आप जानते हैं कि अगर आप रिसेंट्स में कोई ऐसा ऐप देख रहे हैं जो कि काफी कॉन्फिडेंशियल हो, जैसे आपका बैंकिंग का ऐप हो या फिर व्हाट्सएप हो जिसमें आपका काफी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वो कोई और देख ना सके ताक झाँक के, तो आप ब्लर प्रीव्यू में इनेबल कर सकते हैं। जैसे अगर मैं गैलरी में इसको इनेबल कर दूं, गैलरी को ओपन करूं और रिसेंट्स में जाऊं तो आप देख सकते हैं कि ये जो गैलरी ऐप है ये मेरा ब्लर हो जाता है और कोई भी ऐप मेरा ब्लर नहीं होगा क्योंकि मैंने इसको ब्लर का ऑप्शन नहीं दिया है। इसके बाद आपको शो सजेशंस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको अगर आप इनेबल कर देंगे, रिसेंट्स में जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं cleaner, security scan, find apps, manage apps का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यानी कि आपको यहाँ पे 4 सजेशंस देखने को मिल जाता है, आप जो भी चाहें यूज कर सकते हैं। आप क्लीनर को ओपन करना चाहिए, यहाँ से आप डायरेक्टली क्लीनर को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके 11T Pro में वाईफाई ऑन है और अगर आप अपने हॉटस्पॉट को ऑन कर देते हैं तो आप देखते हैं आपका वाईफाई स्टिल ऑन रहता है। इसका मतलब ये है कि ये आपके वाईफाई को भी टेथरिंग करता है। यानी अगर आप अपने डेटा को वाईफाई के थ्रू भी हॉटस्पॉट बना के भेजना चाहते हैं दूसरे मोबाइल में तो आप इसमें यूज कर सकते हैं। आपको मोबाइल डेटा ही एसेंशियली यूज करने की जरूरत नहीं है, वाईफाई भी इसमें आपको टेथरिंग बहुत आसानी से करता है, वो भी डायरेक्टली। अब दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग्स की तरफ चलते हैं। तो ऑब्वियसली सेटिंग्स में जाएंगे, इसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशंस में आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिंगटोन्स के रूप में, जिसमें अगर आप सबसे नीचे आएंगे तो आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल नेचुरल रिंगटोन्स का भी ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाता है, जैसे रेन फॉरेस्ट है, सवाना है, ऑस्ट्रेलिया है, आर्कटिक है। बैक जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड असिस्टेंट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जिसको अगर आप इनेबल करके रखेंगे तो मीडिया वॉल्यूम को मल्टीपल म्यूजिक ऐप्स के लिए आप हैंडल कर सकते हैं इंडिविजुअली। कैसे कर सकते हैं तो मैं भी आपको दिखाता हूं। अब दोस्तों जैसे ही आप अपने वॉल्यूम बटन को यूज करेंगे तो आप देखेंगे एक आइकॉन आपको यहाँ पे म्यूजिक का मिल जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको बिल्कुल इंडिविजुअल वॉल्यूम बार मिल जाता है, गाना ऐप के लिए भी, Mi की म्यूजिक ऐप के लिए भी, और ओवरऑल मोबाइल के लिए तो आपको यहाँ पर वॉल्यूम बार देखने को मिलता ही है। इसके बाद नीचे में हैप्टिक फीडबैक का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप हैप्टिक फीडबैक लेवल को कंट्रोल भी कर सकते हैं। जैसे जैसे आप स्लाइडर को आगे पीछे बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको ये फीडबैक देगा और बताएगा कि कैसे फीडबैक आप इसका एडजस्ट और कस्टमाइज कर सकते हैं। लिटरली आपको फील होगा दोस्तों इसका हैप्टिक फीडबैक इतना बढ़िया है, इसका एक्स एक्सिस लीनियर वाइब्रेटर है वो इतना बढ़िया काम करता है मक्खन की तरह कि आपको करने में भी बहुत मजा आएगा। इसके बाद आप जानते हैं इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, बस इसको आपको यहाँ से इनेबल कर देना और प्रीसेट में आप चाहें तो डायनेमिक वीडियो, म्यूजिक, वॉइस कोई भी चुन सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता हो। इनफैक्ट ग्राफिक इक्वलाइजर इसमें आपको मिल जाता है, इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं प्रीसेट रॉक, जैज, कोई भी क्लासिकल यूज करके, या फिर आप चाहें तो आप अपना खुद भी कस्टमाइज कर सकते हैं जैसा भी आपको कन्वीनियंट लगता हो और आपको म्यूजिक सुनने में अच्छा लगता हो। अब दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो अगेन हम लोग सेटिंग्स में जाएंगे, इसके बाद नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन के 3 टाइप मिल जाते हैं, लॉक स्क्रीन में, फ्लोटिंग नोटिफिकेशन और बैजेस के रूप में। तो यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हैं जैसा भी आप चाहते हैं नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे आए। इसके बाद नोटिफिकेशन शेड कैसा होगा दोस्तों, MIUI का होगा या एंड्रॉइड का होगा, ये आप डिसाइड कर सकते हैं। मैं एंड्रॉइड को ही प्रेफर करता हूँ, इसलिए मैं इसको सिलेक्ट करके रखता हूँ। और नोटिफिकेशन इफेक्ट आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया स्टार लाइट, रेड, ब्लू, जैसा भी आप चाहें यहाँ से भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों कंट्रोल सेंटर स्टाइल आप देख सकते हैं, ये नया तरह का कंट्रोल सेंटर स्टाइल आपको देखने को मिलता है, जिसमें आप लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन आएगा, राइट स्वाइप करेंगे तो आपका टॉगल्स आएगा। मगर आपको लगता है कि पुराना वाला नोटिफिकेशन आपको ज्यादा सूट करता है तो यहाँ से आप जाके ओल्ड वर्जन में भी स्विच कर सकते हैं, न्यू वर्जन में भी स्विच कर सकते हैं, जैसे भी आपकी श्रद्धा हो। अगर आप ओल्ड वर्जन में है तो आप देखेंगे ऊपर नीचे स्वाइप करेंगे तो पहले आपका टॉगल्स आएगा, उसके बाद आपका नीचे नोटिफिकेशन आएगा। नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में अगर आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे स्टेटस बार को भी कस्टमाइज करने का आपको ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि अगर नोटिफिकेशन आइकन आप यहाँ पर देखना चाहते हैं तो इस टॉगल को आपको इनेबल कर देना होगा और यहाँ पर आपको आइकॉन्स देखना शुरू हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका कनेक्शन स्पीड भी आपके स्टेटस बार में दिखे तो बस इसको इनेबल कर दिए, देखिए यहाँ पे स्पीड आपका आ जाता है। आपका डिवाइस लॉक है और आप देखना चाहते हैं कौन सा कैरियर उस समय एक्टिव है तो यहाँ से आप इसको इनेबल कर सकते हैं, तो आपको लिखा हुआ दिखाएगा एयरटेल, वोडाफोन, जियो, जो भी आप कैरियर यूज करते हैं। इसके बाद बैटरी इंडिकेटर है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं 86 है। आप चाहे तो इसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं, चाहे तो कोई भी बैटरी यहाँ पर ना दिखाए या फिर आप चाहे तो बैटरी परसेंटेज बाहर भी दिखाए, जैसा भी आप चाहें इसको यूज कर सकते हैं। इसके बाद ये प्यारा सा नॉच आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। अगर आप इसको हाइड करना चाहते हैं तो बस इस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना। आप देख सकते हैं नॉच जो है वो हाइड हो जाता है, मगर आप अगर बेजल देखें तो नीचे बॉटम से ज्यादा बड़ा बेजल आपको टॉप में देखने को भी मिल जाएगा, जो कि किसी भी सूरत में अच्छा नहीं लग रहा है दोस्तों देखने में, इसलिए मैं नॉच को हाइड नहीं करूंगा और प्यारा सा नॉच ऑटोमेटिकली आ जाता है। इनफैक्ट आप इंडिविजुअल ऐप्स में अगर नॉच को हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं कॉल सेटिंग्स में, देखते हैं इसमें आपको ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। तो सबसे पहले कॉलर आईडी आपको मिल जाता है। आप चाहें तो इसमें कोई भी थर्ड पार्टी ट्रू कॉलर को यूज नहीं करके इसका अपना नेटिव कॉलर आईडी का ऐप यूज कर सकते हैं, जिसमें ये आपको कॉलर आईडी और स्पैम आईडी बताएगा। इसी में आप नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। बस इसको आपको यहाँ से इनेबल कर देना, ऑलवेज रिकॉर्ड कर देना है। मगर चूंकि ये गूगल का डायलर है दोस्तों, तो जब भी कॉल रिकॉर्डिंग शुरू होगा तो ये आपको बताएगा और सामने वाले कॉलर को भी बताएगा कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, यानी आप छिपा के इसमें कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हैं, दोनों को पता होगा कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है। इसके बाद यहाँ से भी आप साउंड एंड वाइब्रेशन को एक्सेस कर सकते हैं, जो कि अभी हम लोगों ने देखा था। और नीचे एडवांस में आप जाएंगे तो कॉलर आईडी अनाउंसमेंट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इस बस इसको आपको इनेबल कर देना है ऑलवेज में, ताकि जब भी कोई कॉल करे आपको कॉलर तो उसका नाम या उसका नंबर आपको ये चीख चीख के सुनाए, ताकि आप डिसाइड कर सके आपको फोन लेना है या नहीं लेना है। और दोस्तों फ्लिप टू साइलेंस भी अगर आप इनेबल कर देंगे तो जब भी आपको कोई कॉल आएगा, आप कोई मीटिंग में है तो आपको बस फोन पलट के रख देना है और फोन जो है वो साइलेंस हो जाएगा। दोस्तों Xiaomi के फोन की खासियत होती है कि उसका स्क्रीन रिकॉर्डर बहुत ही मजेदार होता है और बहुत ही पावरफुल होता है। तो स्क्रीन रिकॉर्डर यूज करने के लिए आपको यहाँ पर बटन मिल जाता है, या तो आप इसको टच करके रखेंगे तो आप देखेंगे आप स्क्रीन रिकॉर्डर के सेटिंग्स में आ जाते हैं। सिंगल टैप उसको करते तो आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का टूल बार दे देता है, जिससे आप रिकॉर्डिंग कर सकते थे। तो पहले हम लोग सेटिंग्स को देख लेते हैं, फिर रिकॉर्डिंग भी कर लेंगे। रेजोल्यूशन में आप देख सकते हैं फुल HD में आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। वीडियो क्वालिटी आप देख सकते हैं 16 Mbps से लेकर 60 Mbps तक आपका जाता है। वीडियो क्वालिटी भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं, ओरिएंटेशन है, सोर्स है साउंड का, फिक्स फ्रेम रेट है या फिर फ्रेम रेट है, जो भी आप कस्टमाइज करना चाहें यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हैं दोस्तों। इनफैक्ट आप चाहें तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में टैप देखना चाहते हैं बटन का तो इसको इनेबल कर सकते हैं, टच जेस्चर देखना चाहते हैं तो इसको इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि Xiaomi के आपके 11T Pro में मल्टीपल फेस ID को आप रजिस्टर कर सकते हैं? बिल्कुल सही सुना आपने। इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा, इसके बाद पासवर्ड सिक्योरिटी में जाना होगा, फेस अनलॉक में आप जाएंगे तो आपको बायोमेट्रिक देना होगा और जैसे ही बायोमेट्रिक देंगे आप देखेंगे मल्टीपल फेस डेटा को ऐड कर सकते हैं। जैसे फेस 1 मैंने ऐड किया हुआ है, एक और फेस डेटा आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसी में अगर आप बैक जाएंगे तो आप देखेंगे प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगेन बायोमेट्रिक देंगे, आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर वेरियस ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। इसका फायदा क्या होता है दोस्तों? तो फायदा ये है कि जब भी आप प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड को इनेबल करके रखते हैं तो आपका फोटोज, फाइल्स और नोट्स को आप बिल्कुल पासवर्ड प्रोटेक्टेड बना सकते हैं, यानी कि सिर्फ आप देख सकते हैं और कोई भी ऐप या कोई भी तीसरा आदमी आपके फोटोज को, फाइल्स को और नोट्स को नहीं देख सकता है अनलेस एंड अनटिल उसको वो पासवर्ड पता हो। और यहाँ पर दो सिक्योरिटी और ऐड किया गया है दोस्तों। शो पैटर्न को आप चाहे तो डिसेबल कर सकते हैं। अब अगर आप बैक जाएं और वापस प्राइवेसी प्रोटेक्शन में जाएं तो आप देख सकते हैं कि अब आपको जो पैटर्न है वो दिखेगा नहीं। और दूसरा, अनलॉक विद फिंगरप्रिंट को आप हमेशा इनेबल करके रखें ताकि आप ना सिर्फ पासवर्ड या फिर पैटर्न से बल्कि अपने फिंगरप्रिंट से भी अनलॉक कर सकें अपने फाइल्स को, अपने फोटोज को, अपने नोट्स को। दोस्तों आपके 11T Pro में कुछ बहुत ही मजेदार फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा, एडिशनल सेटिंग्स में जाना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं जेस्चर शॉर्टकट का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आप स्क्रीनशॉट लेने के लिए 3 फिंगर का यूज कर सकते हैं। बस आपको 3 फिंगर लेना है दोस्तों और ऐसे करना है, आप देखेंगे आपका स्क्रीनशॉट हो जाता है। इनफैक्ट आप स्क्रॉल में जाएंगे तो आप देखेंगे आपके ये पेज को स्क्रॉल भी करेगा, उसके बाद स्क्रीनशॉट लेगा। और स्क्रीनशॉट लेने का दूसरा तरीका आपको पता है दोस्तों, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को एक साथ आप दबाएंगे तो भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। इनफैक्ट इसमें आप पार्शियल स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके लिए आपको 3 फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करना है अपने स्क्रीन को। जैसे ये 3 फिंगर है दोस्तों, बस इसको आपको ऐसे करके रखना और आप देखिए पार्शियल आपका स्क्रीनशॉट हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, तो उसको बस आपको ऐसे सेलेक्ट कर लेना और जैसे ही आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से शेप सेलेक्ट कर सकते हैं, आप जो शेप में चाहे वो शेप में कर सकते हैं और बस आपको यहाँ से सेव कर देना और ये सेव हो जाता है पार्शियल स्क्रीनशॉट के रूप में। अब दोस्तों एक और बहुत ही मजेदार शॉर्टकट आपको इसमें देखने को मिल जाता है कैमरा को लॉन्च करने के लिए। अगर आप पावर बटन को या फिर वॉल्यूम डाउन बटन को दो बार जल्दी जल्दी प्रेस करेंगे, भले ही आपका स्क्रीन लॉक क्यों ना हो, तो वो आपके कैमरा को इनेबल कर देगा। तो इसके लिए आपको double press power button enable कर देना होगा और डबल प्रेस वॉल्यूम डाउन को भी आपको इनेबल कर देना है। इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों कि अगर आपका फिंगरप्रिंट सेंसर उसको दो बार टैप करते हैं तो क्या होगा, तो बस दो बार टैप करना और देखिए आपका कैलकुलेटर ऑन हो जाता है। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको यहाँ से जाना होगा और कैलकुलेटर सेलेक्ट करना होगा, या फिर आप कोई भी फंक्शनलिटी अचीव करना चाहें, चाहे स्क्रीनशॉट करना चाहें, टॉर्च ऑन करना चाहे, कंट्रोल सेंटर चाहे, तो यहाँ से आप उसको सेलेक्ट करके इनेबल कर सकते हैं। इसी में बैक जाएंगे तो आप देखेंगे आपको किक बॉल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको इनेबल कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिल जाता है और देखिए आपको वेरियस ऑप्शन मिल जाता है जिसको आप इनेबल कर सकते हैं। तो ये क्या है दोस्तों, इसके लिए आपको यहाँ पर सिलेक्ट शॉर्टकट्स के ऑप्शन में जाना होगा। आप जैसे ही जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि आप जब इसको इनेबल करते हैं तो ये मेनू है, ये होम है, ये लॉक है, ये स्क्रीनशॉट है, ये बैक है, यानी कि आप जो भी चाहें यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। आप मेनू की जगह वाईफाई चाहते हैं, मोबाइल डेटा चाहते हैं, टॉर्च चाहते हैं, तो आप यहाँ से इसको इनेबल कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। अगर आपको बैक जाना हो तो आपको यहाँ नहीं, आप यहीं से कर सकते हैं। आप देखिए बैक चले जाते हैं। अगर आपको होम स्क्रीन में जाना हो तो इसको टच कर दिए, देखिए आप होम स्क्रीन में आ जाते हैं। इसके बाद आपको वन हैंडेड मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों। ऑब्वियसली स्क्रीन काफी बड़ा, आप जानते हैं 6.7 इंचेस का है, तो आप चाहेंगे कि एक हाथ से ये काम हो नहीं पा रहा है, क्योंकि अगर आप हाथ में पकड़े हुए हैं, अंगूठे से अगर आपको बैक करना हो तो आप कैसे करेंगे, नहीं कर सकते हैं। तो आपको ये तीन ऑप्शन मिलता है। पहले आपको इसको इनेबल कर लेना है वन हैंडेड मोड को। इन तीनों में से जो भी सिलेक्ट करना है, इसे 4 इंचेस मेरे को अच्छा लगता है तो मैंने इसको सिलेक्ट किया हुआ है। अब आपको होम बटन से बस ऐसे स्वाइप कर देना, आप देखिए वन हैंडेड मोड में आ जाता है। अब आपको करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप बैक भी कर सकते हैं यहाँ से, आप चाहे तो इसमें वापस जा भी सकते हैं, जैसा भी आप यूज करना चाहें कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि वन हैंडेड मोड का काम हो गया, कहीं भी टैप कीजिए, देखिए वन हैंडेड मोड से आप बाहर आ जाते हैं। ठीक उसी तरह से अगर आप लेफ्ट की जगह राइट में करेंगे तो आप देखिए राइट में वन हैंडेड मोड हो जाता है और फिर आपका काम हो गया। आपको लगता है बाहर आना है, कहीं भी टैप कीजिए बाहर में, आप देखिए बाहर आ जाते हैं। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल में मेमोरी एक्सटेंशन का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपका 8 GB का वेरिएंट है तो आप 3 GB RAM बढ़ा सकते हैं। मेरा 6 GB का वेरिएंट है तो 2 GB RAM जो है मैं बढ़ा सकता हूँ। ये फीचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको जरूर से यूज करना चाहिए ताकि आपके स्टोरेज स्पेस को ये रैम में कन्वर्ट कर सके। आप कोई गेम खेलते हो या फिर कोई एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो जिसमें आपको एडिशनल रैम की जरूरत है, 6 GB RAM कम पड़ रहा है तो 2 GB RAM ये आपके सिस्टम स्टोरेज से ले लेगा, यानी 8 GB का आपको मोबाइल बना देगा। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट हिडन फीचर की तरफ। तो एडिशनल सेटिंग्स में ही अगर आप एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको आप इनेबल करते हैं, अलाउ करते हैं, ओके करते हैं तो आप देखते हैं कि ये 3 बटन की जगह चौथा बटन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। ये फायदा क्या है दोस्तों इसका, इस पर आप टैप करेंगे तो आप देखेंगे आपको वेरियस ऑप्शंस मिल जाता है जो कि बहुत ही हैंडी मोड में मिल जाता है। जैसे पावर को आप टच करेंगे, देखिए पावर ऑन ऑफ का आपको ऑप्शन मिल जाता है, रीबूट का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जिसको करने के लिए आपको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना होता है अपने पावर बटन को। ठीक उसी तरह से अगर आप देखेंगे आपको रिसेंट्स में जाना हो तो यहाँ टच कीजिए, देखिए आप रिसेंट्स में आ जाते हैं। फिर से यहाँ टच करेंगे, आपको टॉगल्स में जाना हो तो देखिए टॉगल्स में आ जाता है। फिर से इसको टच करेंगे, आपको नोटिफिकेशन में जाना हो तो देखिए नोटिफिकेशन में आ जाता है। फिर से टच करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके पास वेरियस ऑप्शन है। इवन स्क्रीनशॉट लेना हो तो देखिए स्क्रीनशॉट ले लेता है ये फटाक से। दोस्तों यहाँ पे मैं एक आपको बोनस टिप्स देना चाहता हूँ कि अगर आप सेटिंग्स में हैं और आप चाहते हैं दूसरे ऐप में स्विच करें और आप बटन यूज कर रहे हैं तो आप कैसे करेंगे। जेस्चर में तो आपने देखा था, आप स्क्रॉल करेंगे, आप यूज कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं एक ऐप से दूसरे ऐप में। तो अगर आप बटन यूज कर रहे हैं तो रिसेंट को आपको बस दो बार टैप करना है दोस्तों, देखिए आप स्विच कर जाते हैं क्रोम में। फिर सेट करते हैं तो आप देखिए सेटिंग्स में आ जाते हैं। अब दोस्तों बढ़ते हैं एक बहुत ही मजेदार सेटिंग्स की तरफ। तो इसके लिए हम लोग सेटिंग्स में जाएंगे, इसके बाद हम लोग ऐप्स में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको वेरियस ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें दो बहुत कमाल का ऑप्शन है, डुअल ऐप्स का और ऐप लॉक का। तो पहले देख लेते हैं डुअल ऐप्स क्या करता है। तो डुअल ऐप्स में आप जैसे ही जाते हैं तो आप देखेंगे कि आपको रिकमेंडेड दिखा देता है 3 सोशल मीडिया ऐप और उसके बाद डुअल ऐप सपोर्ट में जितने भी ऐप्स हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो डुअल ऐप्स बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है दोस्तों। एक मोबाइल में आपको एक ऐप का दो क्लोन बन जाता है, जिसमें आप दो अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए व्हाट्सएप है, इसको मैं जल्दी से डुअल ऐप में क्रिएट कर देता हूँ, टर्न ऑन कर देता हूँ और जैसे ही ये टर्न ऑन हो रहा है आप देख सकते हैं, तो मैं होम स्क्रीन में जाऊंगा, ऐप ड्रॉअर में जाऊंगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं व्हाट्सएप का एक डुअल ऐप बन जाता है। इसका मतलब ये है कि आप देख सकते हैं एक ओरिजिनल व्हाट्सएप है, एक डुअल ऐप का व्हाट्सएप है। तो इस व्हाट्सएप में आप डिफरेंट अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं और ये डुअल ऐप के व्हाट्सएप में आप डिफरेंट अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। और ये डुअल ऐप का व्हाट्सएप है, इसके लिए आपको यहाँ पे एक ऑरेंज कलर का छोटा सा आइकॉन दिखता है। ठीक उसी तरह से आपको ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऐप लॉक क्या करता है दोस्तों, तो आपके मोबाइल में एक पासवर्ड डाल देता है, एक सिक्योरिटी डाल देता है, ताकि आपके अलावा कोई भी उसको ना खोल सके। एग्जाम्पल के लिए मैंने अभी गैलरी को खोला था, आसानी से खुल गया था। अब मैं ऐप लॉक में इसको इनेबल कर देता हूँ। अब मैं होम स्क्रीन में जाऊंगा, गैलरी को खोलूंगा तो देखिए ये पासवर्ड मांग रहा है जो पहले नहीं मांग रहा था। चलिए दे देते हैं पासवर्ड और जैसे ही दे देंगे देखिए ये खुल जाता है। तो ठीक इसी तरह से ऐप लॉक में जिस भी ऐप को आप लॉक करना चाहते हैं आप यहाँ से लॉक कर सकते हैं और उसको सिर्फ आप ही खोल सकते हैं और कोई भी नहीं खोल सकता है बिना पासवर्ड के दिए हुए। एक बहुत ही मजेदार ऑप्शन यहाँ पे आपको हिडन ऐप्स का भी देखने को मिल जाता है दोस्तों। आप चाहे तो ऐप को हाइड भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों कोई भी ऐप है जिसको आप हाइड कर सकते हैं। तो अगर आप होम स्क्रीन पर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे CPU-Z hardware एक ऐप है दोस्तों। तो चलिए हम लोग कोशिश करते हैं उस ऐप को हाइड करने का। तो उस ऐप को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, या देख सकते हैं CPU-Z hardware info है, बस इसको आपको यहाँ से इनेबल कर देना है और अब वो हिडन ऐप के कैटेगरी में चला जाता है। अब आप होम स्क्रीन में जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो ऐप था वो गायब हो चुका है, वो हाइड हो चुका है। तो अब क्वेश्चन ये उठता है दोस्तों कि हाइड तो हो गया है लेकिन उसको देखेंगे कैसे, अनहाइड कैसे करेंगे। तो इसके लिए अगेन आपको किसी भी होम स्क्रीन में जाकर दो फिंगर से स्क्वीज आउट करना है। तो ऑब्वियसली उस हिडन ऐप को देखने के लिए आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देना होगा, फेस अनलॉक देना होगा या फिर पैटर्न देना होगा। पैटर्न जैसे ही देंगे आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिख जाता है CPU-Z hardware app. यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहें। और अगर आपको लगता है कि इस ऐप को अब आपको हिडन नहीं रखना है तो मैनेज हिडन ऐप्स में जाना है, यहाँ से डिसेबल कर देना है और आप देख सकते हैं कि वो ऐप जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाता है और अब दिख रहा है जिसको आपने हाइड कर दिया था। अब दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो अगेन हम लोग सेटिंग्स में जाएंगे, यहाँ पर स्पेशल फीचर्स का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसमें गेम टर्बो आपको मिल जाता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी ऐप को आप ओपन कर सकते हैं, जैसे सबवे सर्फ है, इसको मैं ओपन कर देता हूँ यहाँ से और आप देख सकते हैं गेम टर्बो जो है वो बूस्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली। उसको एक्सेस कैसे करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा सा बार आपको देखने को मिलता है, बस इसको आपको ऐसे कर देना है और यहाँ पे आपको गेम टर्बो देखने को मिल जाता है जिसमें लेफ्ट में बहुत सारे ऐप्स मिल जाते हैं जिसको अगर आप फ्लोटिंग विंडो में ओपन करना चाहें तो यहाँ से ओपन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्लोटिंग विंडो में ये आ जाता है और आप जानते हैं फ्लोटिंग विंडो को गायब कैसे किया जाता है, बॉटम से पकड़ के इसको ऊपर की तरफ धकेल दीजिए, गायब हो जाएगा। फिर से गेम टर्बो को इनिशिएट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरियस ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाता है, जैसे CPU का परसेंटेज दिखा रहा है, फ्रेम पर सेकंड जो है वो दिखा रहा है। आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप यहाँ से कास्ट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आपको वॉइस चेंजर का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो ये काम कैसे करता है दोस्तों, तो आप किसी भी वॉइस चेंजर के वॉइस को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं गर्ल को सिलेक्ट करता हूँ और आप देख सकते हैं कि आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है 10 सेकंड तक, तो मैं प्रेस एंड होल्ड करके रखूंगा। दोस्तों मेरा चैनल में आने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसको दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
दोस्तों, मेरा चैनल में आने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसको दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।
तो देखा दोस्तों वॉइस चेंजर कितना बढ़िया इसमें काम करता है। आप वॉइस चेंजर का यूज़ करके लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं अपने गेमिंग चैनल पे, लोगों को इस तरह का बहुत ही अतरंगी आवाज़ सुना सकते हैं जिससे उनको भी मजा आएगा, आपको भी मजा आएगा। स्पेशल फीचर्स में ही गेम टर्बो के बाद आपको वीडियो टूल बॉक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको अगर आप इनेबल कर देंगे और वीडियो ऐप्स में से किसी भी ऐप को सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे यूट्यूब को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप यूट्यूब को ओपन करेंगे तो आप देखेंगे कि अगेन आपको यहाँ पर लेफ्ट में एक बार देखने को मिल जाता है जो कि वीडियो टूल बॉक्स का बार है। इसमें अगेन आपको लेफ्ट में बहुत सारे ऐप्स मिल जाते हैं जो कि अगेन फ्लोटिंग विंडो में खुल जाएगा। फिर से यहाँ से वीडियो टूल बॉक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरियस ऑप्शंस अगेन आपको मिल जाता है रिकॉर्ड करने का, स्क्रीनशॉट करने का। इनफैक्ट आप चाहे तो इस ऑप्शन को यूज करके आप वीडियो के साउंड को प्ले कर सकते हैं और स्क्रीन को ऑफ कर सकते हैं, जिससे आपका बैटरी बचेगा और आपको केवल साउंड सुनाई देगा। इसके बाद नीचे आपको डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, यहाँ से भी आप इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। और आपको स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है जिसमें आपको वेरियस फिल्टर्स मिल जाता है जिसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं अपने ओवरऑल यूट्यूब ऐप के लिए। तो वीडियो टूल बॉक्स कमाल का ऑप्शन है दोस्तों, आपको इसको यूज करना चाहिए। इससे आप कास्टिंग भी कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वापस से स्पेशल फीचर्स में आएंगे तो फ्लोटिंग विंडो आप देख चुके हैं। सेकंड स्पेस बहुत ही कमाल का ऑप्शन है दोस्तों। आपका मोबाइल में अभी आप एक अकाउंट यूज कर रहे हैं, सेकंड स्पेस को जैसे ही आप इनेबल कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपका ये क्रिएट करने लगता है सेकंड स्पेस को और आपका जो मोबाइल है वो स्विच कर जाएगा दूसरे स्पेस में। आप देख सकते हैं 2 स्पेसेस 1 डिवाइस, यानी एक ही डिवाइस है दोस्तों और दो स्पेस में वो स्विच कर गया। आप देख सकते हैं क्रिएटेड सक्सेसफुली ये आपको दिखा रहा है। और आप देख सकते हैं दोस्तों सेकंड स्पेस में आप स्विच कर जाते हैं, यानी कि सेम मोबाइल में आपको एक दूसरा स्पेस देखने को मिल जाता है जो कि बहुत फायदेमंद है। इनकेस आपके गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड का मोबाइल खराब हो जाता है तो आप अपने ही मोबाइल में सेकंड स्पेस को इनेबल कर सकते हैं ताकि वो भी आपके मोबाइल को यूज कर सके। दोनों अकाउंट डिफरेंट होगा दोस्तों, दोनों का डेटा डिफरेंट होगा और दोनों का पासवर्ड भी डिफरेंट होगा। सेम पासवर्ड आप दोनों स्पेस के लिए नहीं रख सकते हैं, यहाँ पर यह जानना बहुत जरूरी है। तो सेकंड स्पेस में प्राइवेसी का बहुत ख्याल रखा गया है, डेटा बिल्कुल सेफ रहता है और एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, यानी एक स्पेस से दूसरे स्पेस में आप लॉग इन नहीं कर सकते हैं अनलेस एंड अनटिल आपको पासवर्ड ना पता हो। और अगर आपको लगता है कि सेकंड स्पेस अभी आपको यूज नहीं करना है, आपको फर्स्ट स्पेस में जाना है, तो यहाँ पे स्विच का एक बटन आपको देखने को मिल जाता है, बस इसको आपको टच कर देना है, पासवर्ड देना है, पासवर्ड आप दे देंगे फर्स्ट स्पेस का और देखेंगे कि आप ऑटोमेटिकली स्विच कर जाते हैं अपने फर्स्ट स्पेस में। आइए दोस्तों एक बहुत ही मजेदार हिडन सेटिंग्स को देखते हैं। तो इसके लिए आपको अपने फाइल मैनेजर में जाना होगा और जैसे ही आप फाइल मैनेजर में जाएंगे तो ऊपर से नीचे आपको बस स्वाइप करना है। जैसे ही आप ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे तो आप देखेंगे कि आप प्राइवेट फाइल के ऑप्शन में आ जाते हैं जिसमें आपको बायोमेट्रिक मांगता है, बायोमेट्रिक दे दीजिए। तो आप देख सकते हैं प्राइवेट फाइल का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जिसमें यहाँ बोलता है मेक फाइल्स प्राइवेट। तो यहाँ पर आप जितने भी फाइल्स को रखेंगे दोस्तों, चाहे आपका ऑडियो हो, वीडियो हो, इमेज हो, वो बिल्कुल सेफ रहेगा, सिर्फ आप देख सकते हैं और कोई भी उसको थर्ड पार्टी ऐप या कोई भी दूसरा कोई नहीं देख सकता है। तो दोस्तों ये थे 75 से ज़्यादा TipsAndTricks and hidden features आपके Xiaomi के 11T Pro mobile के। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपने वीडियो को अंत तक देखा है और सारे TipsAndTricks and hidden features को नोट कर लिया है और उसको यूज़ करेंगे ताकि अपने मोबाइल को और भी बेहतर तरीके से यूज़ कर सकें। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये TipsAndTricks hidden features अच्छे लगे, जरा सा भी फायदेमंद लगे, तो आप जानते हैं आपको क्या करना है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है अपने तमाम दोस्तों के साथ, क्योंकि जैसा कि मैं बोलता हूँ पुण्य का काम है, करते रहना चाहिए। थोड़ा सा पुण्य आप और कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा के, ताकि ऐसे ऐसे जब भी वीडियोस हम अपने चैनल पर लाते हैं आपको सबसे पहले पता चले और आप उससे फायदा उठा सकें। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मोबाइल के TipsAndTricks के साथ। तब तक के लिए अपना हमेशा की तरह बहुत बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।